मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार कुरोना के खिलाब देश आज फिर एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहा है कुछ सब्ता पहले तक ठित्या समली हुई थी और फिर ये कुरोना की दूसरी बेव तुफान बनकर आ गई जो पीड़ा आपने सही है, जो पीड़ा आप सह रहे हैं, उसका मुझे पूरा एसास है जिन लोगों ने बीते दिनों में अपनों को खोया है, मैं सभी देश वास्चों के तरफ से उनके प्रती समवेदनाई व्यक्त करता हूँ परिवार के एक सदस्य के रूप में, मैं आपके दुख में शामिल हूँ चुनोती बड़ी है, लेकिन हमें मिलकर अपने संकल्प, अपने होसले और तैयारी के साथ इसको पार करना है साथियों, अपनी बात को विस्तार देने से पहले, मैं देश के सभी डॉक्टरों, मेडिकल स्टाप, पैरा मेडिकल स्टाप, हमारे सभी सभाई कर्मचारी भाई भेहन, हमारे एंबुलेंस के ड्राइवर्स, हमारे सुरक्षाबल, पुलीस कर्मी, सभी की सराहना करूंगा, आपने कोरोना की पहली वेव में भी अपना जीवन दाव पर लगा कर लोगों को बचाया था, आज आप फिर इस संकट में अपने परिवार, अपने सूख, अपनी चिन्ता छोड़कर दूसरों का जीवन बचाने में दिन रात जुटे हुए हैं, साथियों, हमारे सास्त्रों में कहा गया है, त्याज्यम न धैरियम, विदुरे अपिकाले, अर्थात, कठीन से कठीन समय में भी हमें धैरिय नहीं खोना चाहिए, किसी भी परिस्तिती से निपटने के लिए हम सही निर्णयले, सही दिशा में प्रहास करें, तब ही हम विजय हासिल कर सकते हैं। इसी मंत्र को सामने रख कर आज देश दिन रात काम कर रहा है। बीते कुछ दिनों में जो फैसले लिए गए हैं, जो कदम उठाए गए हैं, वो स्थिती को तेजी से सुधारेंगे। इस बार कोरोना संकट में देश के अनेक हिस्से में ऑक्सिजन की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी है। इस विशे पर तेजी से और पूरी सम्वेदन सिल्ता के साथ काम किया जा रहा है। केंद्र सरकार, राज्य सरकारे, प्राइवेट सेक्टर, सभे की पूरी कोशिश है कि हर जरूरत मन को ऑक्सिजन मिले। आक्सिजन प्रोडक्शन और सप्लाई को बढ़ाने के लिए भी कई स्तरों पर उपाई किये जा रहे हैं। राज्यों में नए ऑक्सिजन प्लांट्स हो, एक लाग नए सिलिंडर पहुचाने हो, और द्योगी इकायों में इस्तिमाल हो रही ऑक्सिजन का मेडिकल इस्तिमाल हो, ऑक्सिजन रेल हो, हर प्रयास किया जा रहा है। साथियों, इस बार जैसे ही कोरोना के केस बढ़े, देश के फार्मा सेक्टर ने दवाईयों का उत्पादन और बढ़ा दिया है। आज जनवरी फरवरी की तुलना में, देश में कई गुना ज्यादा दवाईयों का प्रोडक्शन हो रहा है। इसे अभी और तेज किया जा रहा है। कल भी मेरी देश की फार्मा इंडिस्ट्री के बड़े जो प्रमुक लोग हैं, उसके जो एक्सपर्ट लोग हैं, उनसे बहुत लंबी चर्चा हुई है। प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हर तरीके से दवाई कंपनियां की मदर ली जा रही है। हम सौगभाग्य साली हैं कि हमारे देश के पास इतना बड़ा मजबूत फार्मा सेक्टर है, जो बहुत अच्छी और तेजी से दवाईया बनाता है। इसके साथ ही अस्पतालों में बेड की संख्या को बढ़ाने का भी काम तेजी से चल रहा है। कुछ फहरों में ज़्यादा निमान को देखते हुए विशेश और विशाल कोविर होस्पिटल बनाए जा रहे हैं। साथियों पिछले वर्ष जब देश ने कोरोना के कुछ ही मरीज सामने आये थे। उसी समय भारत में कोरोना वाइरस के खिलाब प्रभावी वैक्सिन के लिए काम शुरू कर दिया था। हमारे वैज्ञानिकों ने दीन रात एक करके बहुत कम समय में देश वाश्यों के लिए वैक्सिन्स विख्षित किये हैं। आज दुनिया की सबसे सस्ती वैक्सिन भारत में हैं। भारत की कोल्ड चेन व्यवस्ता के अनुकुल वैक्सिन हमारे पास हैं। इस प्रयास में हमारे प्रावेट सेक्टर ने इनोवेशन और एंटरप्राइज की भावना का बहतरीन प्रदशन किया है। वैक्सिन की एप्रूबल्स और रेगुलेटरी प्रोसेस को फास्ट ट्रैक पर रखने के साथ ही सभी साइन्टिफिक और रेगुलेटरी मदद को बढ़ाया गया है। यह एक टीव एफट है जिसके कारण हमारा भारत दो मेड इन इंडिया वैक्सिन के साथ दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण अभियान शुरू कर पाया। टीका करण के पहले चरण से ही गती के साथ ही इस बात पर जोर दिया गया कि जादा से जादा छेत्रों तक जरुरत मन लोगों तक वैक्सिन पहुँचे। दुनिया में सबसे तेजी से भारत में पहले दस करोड फिर ग्यारा करोड और बारा करोड वैक्सिन डोस दिये गए हैं। आज कोरोणा से इस लड़ाई में हमें होसला मिलता है कि हमारे हेल्थ केर वरकर्स, फ्रंट लाइन कोरोणा वारियर्स और सीनियर स्टिजन्स के एक बड़े हिस्से को वैक्सिन का लाब मिल चुका है। साथियों, कल ही वैक्सिन को लेकर हुए एक और अहम फैसला भी हमने किया है। एक मई के बाद से अठारा वर्स की उपर के किसी भी व्यक्ति को वैक्सिनेट किया जा सकेगा। अब भारत में जो वैक्सिन बनेगी उसका आधा हिस्सा सीधे राज्यों और अस्पतालों को भी मिलेगा। इस बीच गरीबों, बुजरगों, नीबने मद्यमबर के लोग, मद्यमबर के लोग, 45 वर्स की आयू के उपर के व्यक्तियों के लिए केंद्र सरकार का जो वैक्सिन कारकम चल रहा है वो भी उतनी ही तेजी से जारी रहेगा। पहले की तरह ही सरकारी अस्पतालों में मुप्त वैक्सिन मिलती रहेगी जिसका फायदा जैसा मैंने कहा हमारे गरीब परिवार हो, हमारे मद्यमबर, निम्मद्यमबर के परिवार हो, वो उनका लाब उठा सकेंगे। साथियों, हम सभी का प्रयास जीवन बचाने के लिए हैं और जीवन बचाने के लिए तो है ही प्रयास से भी यह है कि आर्थिक गतिविधियां और आजिवी का कम से कम प्रभावितो प्रयास का तरीका यही रखा जाए। वैक्सिनेशन को अठारा वर्ष की आयू के उपर के लोगों के लिए ओपन करने से शहरों में जो हमारे वर्क फोर्स है उसे तेजी से वैक्सिन उपलब्द होगी। राज्यों और केंद्र सरकारे के प्रयासों से स्रमीकों को भी तेजी से वैक्सिन मिले लगेगी। मेरा राज्य प्रशासन से आग्र है कि वो स्रमीकों का भरोसा जगाए रखे। उनसे आग्र करे कि वो जहां है वही रहे राज्यों द्वारा दिया गया ये भरोसा उनकी बहुत मदद करेगा कि वो जिस शहर में है वही पर अगले कुछ दिनों में वैक्सिन भी लगेगी और उनका काम भी बंद नहीं होगा। साथियों पिछली बार जो परिस्तित्यां थी वो अभी से काफी बिन्न थी तब हमारे पास इस वैस्विक महामारी से लड़ने के लिए कोरोना स्पेसिफिक मेडिकल इंफा सक्टर नहीं था। आप याद करिये देश की क्या स्थिती थी। कोरोना टेस्टिंग के लिए परियाप्त लैब नहीं। पी-पी-ई का कोई प्रोडक्शन नहीं। हमारे पास इस बिमारी के ट्रिक्टमेंट के लिए कोई खास जानकारी भी नहीं। लेकिन बहुती कम समय में हमने इन चीजों में सुधार किया। आज हमारे डॉक्टरों ने कोरोना के इलाज की बहुती अच्छी एक्सपरटीज हासिल कर ली है। वो जादा से जादा जीवन बचा रहे हैं। आज हमारे पास बड़ी मात्रा में पी-पी-ई कीट्स हैं। लैप्स का बड़ा नेटवर्ग हैं। और हम लोग टेस्टिंग की सुविदा को निरंतर बढ़ा रहे हैं। साथियों, देश ने कोरोना के खिलाब अब तक बहुत मजबूती से और बहुत धैरिय से लड़ाई लड़ी हैं। इसका स्रे आप सभी को, सभी देशवास्यों को ही जाता है। अनुशाशन और धैरिय के साथ कोरोना से लड़ते हुए आप देश को यहां तक लाए हैं। मुझे विश्वास हैं, जन भागीदारी की ताकत से हम कोरोना के इस तुफान को भी परास्त कर पाएंगे। आज हम अपने चारों और देख रहे हैं कि कैसे कई लोग, कई सामाजिक समस्ताएं जरूरत मंदों तक मदद पहुँचाने में दिन रात जुटे हैं। दवाई पहुचाना हो, खाने या रहने की व्यवस्ता करनी हो, लोग पूरे मनोयोग के साथ काम कर रहे हैं। मैं इन सभी के सेवाभाव को आदर पुर्वक नमन करता हूँ और देशवाशों से अपील करता हूँ कि अधिक से अधिक मात्रा में इस संकट की घड़ी में देशवाशी आगे आएं और जरूरत मंदों तक मदद पहुचाएं। समाज के पुर्शार्थ और सेवा के संकल्प से ही हम ये लड़ाई जीत पाएंगे। मेरा युवा साथ्यों से अनुरोध है कि वो अपनी सोसाइटी में, महले में, एपार्टमेंट्स में छोटी-छोटी कमीटियां बना कर कोवीड अनुसासन पालन करवाने में मदद करें। हम ऐसा करेंगे तो सरकारों को न कभी कंट्रेन्मेंट जोन लगाने की जरूर पड़ेगी न करव्यू लगाने की जरूर पड़ेगी और लोगडाउन का तो सवाल ही नहीं उड़ता है। आवसकता ही नहीं पड़ेगी। स्वाच्छता अभियान के समय देश में जागरुपता फैलाने के लिए मेरे बाल मित्रों ने बहुत मदद की दी छोटे-छोटे बालक पाचवी, साथवी, आचवी, दसवी पड़ने वाले उन्होंने घर के लोगों को समझाया था, मनाया उन्होंने बड़ों को भी स्वाच्छता का संदेश दिया था। आज मैं फिर अपने बाल मित्रों से एक बात विशेश तोर पर कहना चाहता हूँ। मेरे बाल मित्र, गर में ऐसा माहुल बनाईए कि बीना काम, बीना कारण घर के लोग गर से बाहर न निकले। आपकी जीद बहुत बड़ा प्रणा मिला सकती है। प्रचार माध्यमों से भी मेरी प्रार्थना है कि ऐसे संकट की घरी में वो लोगों को सतर्क और जागरुक करने के लिए जो प्रयास कर रहे हैं उसे और बढ़ाएं। इसके साथ ही इसके लिए भी काम करें कि डर का माहूर कम हो सके। लोग अफ़ा और ब्रह्म में न आएं। साथियों आज की स्थिती में हमें देश को लॉकडाउन से बचाना है। मैं राज्यों से भी अनुरोद करूँगा कि वो लोगडाउन को अंतिम विकल्प के रूप में ही इस्तेमाल करें। लोगडाउन से बचने की भरपूर कोशिश करनी हैं। और माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर ही ध्यान के इंद्रित करना है। हम अपनी अर्थववस्ता की सहथ भी सुधारेंगे और देश्वास्यों की सहथ का भी ध्यान रखेंगे। साथियों, आज नवरात्री का आखरी दीन है। कल रामनोमी हैं और मर्यादा पुरसोतम स्री राम का हम सभी को यही संदेश है कि हम मर्यादाओं का पालन करें। कोरोना के इस संकटकाल में, कोरोना के बचने के जो भी उपाय है, कुरुपिया करके उनका पालन शत प्रतिशत करिए। दवाई भी, कड़ाई भी, इस मंत्र को कभी भी भूलना नहीं है। यह मंत्र जरूरी है, वैक्सिन के बाद भी जरूरी है। रमजान के पवित्र महने का भी आज सात्मा दीन है। रमजान हमें धैरिय, आत्मसयम और अनुशाचन की सीख देता है। कोरोना के खिलाप जंग जीतने के लिए अनुशाचन भी, उसकी भी उतनी ही जरूरत है। जब जरीरू हो, तभी बाहर निकले। कोवीड अनुशाचन का पूरा पालन करे। मेरा आप सभी से यही आगर हैं। मैं आपको फिर यह भरोसा देता हूँ। आपके इस साहस, धैरिय और अनुशाचन के साथ जुड़कर, आज जो परिस्तित्या हैं, उन्हें बदलने में देश कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा। आप सभी स्वस्त रहें, आपका परिवार स्वस्त रहें, इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समार्त करता हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्यवादू